गुड मॉर्निंग, आज है 16 मार्च थर्सडे और यह है Intraday Idea Morning Update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। आज है निफ्टी बैंक निफ्टी इंडेक्स की वीकली एक्सपायरी, तो आप लो कैपिटल के साथ ट्रेड करें। FMCG, realty, oil and gas और फाइनेंशियल में बिकवाली के बीच 15 मार्च को निफ्टी 17,000 से नीचे गिरने के साथ भारतीय इक्विटी बाजार लगातार पांचवें सत्र में रेड में समाप्त हुआ। सेंसेक्स करीब तीन सौ चवालीस दशमलव दो नौ अंक या शून्य दशमलव पाँच नौ प्रतिशत नीचे सत्तावन हजार पाँच सौ पचपन दशमलव नौ शून्य पर और निफ्टी इकहत्तर दशमलव एक शून्य अंक या शून्य दशमलव चार दो प्रतिशत नीचे सोलह हजार नौ सौ बहत्तर दशमलव दो शून्य पर बंद हुआ था। पॉजिटिव ग्लोबल मार्केट और अमेरिकी इन्फ्लेशन प्रिंट को ठंडा करने से भारतीय इंडेक्सों को पॉजिटिव शुरुआत करने में मदद मिली और पहले हाफ के दौरान मजबूती बनी रही। हालांकि दूसरे हाफ में एफएमसीजी और फाइनेंशियल में बिकवाली ने सभी इंट्राडे लाभ को मिटा दिए और इंडेक्स दिन के निचले स्तर के करीब बंद हुए। अमेरिकी इन्फ्लेशन में गिरावट दिखाने वाले इनलाइन डेटा ने ग्लोबल मार्केट एक गैप अप ओपनिंग प्रदान की, जिससे विश्वास पैदा हुआ कि फेड बैंकिंग क्षेत्र में उथल-पुथल के बाद कठोर दर वृद्धि का विकल्प नहीं चुनेगा। व्यापक दर वृद्धि उम्मीद 50 बीपीएस अंक से घटकर 25 बीपीएस अंक रह गई है और ऐसी संभावनाएं हैं कि फेड मार्च की नीतिगत बैठक में बढ़ोतरी नहीं करने पर भी विचार कर सकता है। उन्होंने कहा, डोमेस्टिक गेन्स अल्पकालिक थे क्योंकि यूरोपीय बाजार इस डर से गिर गए थे कि ईसीबी गुरुवार को अपनी बैठक में ब्याज दरों में कम से कम 25 बीपीएस की वृद्धि करेगा। उच्च ब्याज दर शेयर बाजार की चिंता है। सेक्टरों में निफ्टी मेटल इंडेक्स में लगभग 2% और फार्मा इंडेक्स में 0.3% की वृद्धि हुई, जबकि पीएसयू बैंक इंडेक्स में 1.2%, निफ्टी बैंक इंडेक्स में 0.9% और ऑटो और एफएमसीजी में 0.5% की गिरावट आई। बीएसई के मिड कैप और स्मॉल कैप सूचकांक सपाट नोट पर बंद हुए। 7 बजे की क्लोजिंग के हिसाब से एसजीएक्स निफ्टी ट्रेड कर रहा फ्लैट नेगेटिव दस पॉइंट्स सत्रह हजार नौ सौ पैंसठ के लेवल पे एंड ग्लोबल मार्केट भी फ्लैट क्लोज हुए। मिले जुले डेटा का सेगमेंट को देखते हुए उम्मीद है कि अपना इंडियन मार्केट आज फ्लैट ओपन होने की संभावना है। अमेरिकी शेयरों ने बुधवार को देर से नुकसान कम किया, लेकिन डॉव और एस एंड पी 500 अभी भी नेगेटिव बंद हुए क्योंकि क्रेडिट सुइस की समस्याओं ने बैंकिंग संकट की आशंकाओं को फिर से जीवित कर दिया। इस महीने यूएस ब्लूमबर्ग द्वारा स्विस सरकार द्वारा देश की बैंकिंग विशाल को स्थिर करने के विकल्पों पर बातचीत करने की रिपोर्ट के बाद बेंचमार्क इंडेक्स ने देर से कारोबार में कुछ सपोर्ट हासिल किया। नैस्डैक कंपोजिट हल्की बढ़त के साथ बंद हुआ। अमेरिकी ट्रेजरी की पैदावार गिर गई, व्यापारियों को अब 25 बेसिस पॉइंट्स दर वृद्धि की समान संभावना और फेड की मार्च की बैठक में विराम की उम्मीद है। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज दो सौ अस्सी दशमलव आठ तीन अंक या शून्य दशमलव आठ सात परसेंट गिरकर इकतीस हजार आठ सौ चौहत्तर दशमलव पाँच सात पर, एस एंड पी पाँच सौ सत्ताईस दशमलव तीन छह अंक या शून्य दशमलव सात शून्य परसेंट गिरकर तीन हजार आठ सौ इक्यानवे दशमलव नौ तीन पर और नैस्डैक कंपोजिट में पाँच दशमलव नौ शून्य अंक या शून्य दशमलव शून्य पाँच परसेंट से बढ़कर ग्यारह हजार चार सौ चौंतीस दशमलव शून्य पाँच पर।
निफ्टी 50 लगातार पांचवें सत्र के लिए करेक्टेड हुआ और 15 मार्च को डेली चार्ट पर एक बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न का गठन किया। सिलिकॉन वैली बैंक के कोलैप्स के बाद यूरोपीय बैंकिंग शेयरों में भारी नुकसान पर नजर रखे हुए हैं। हालांकि एशियाई समकक्षों ने रात भर वॉल स्ट्रीट पर रैली के बाद वापसी की। निफ्टी 50 ने शानदार वापसी की और 17,200 से ऊपर चढ़ गया, जो तेजी से डाइवर्शन को देखते हुए अपेक्षित लाइनों पर था, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग के कारण पिछले कुछ घंटों के व्यापार में उन लाभों को बनाए रखने में विफल रहा। अंत में इंडेक्स मनोवैज्ञानिक 17,000 अंक से नीचे आ गया, इकहत्तर अंकों की लोस के साथ 16,972 पर 3 अक्टूबर 2022 के बाद का सबसे निचला स्तर पर क्लोज हुआ। अगर इंडेक्स 16,900 से 17,000 के रेंज में सपोर्ट लेता है तो इसमें तेजी की संभावना बन सकती है, लेकिन अगर यह सपोर्ट टूटता है तो करेक्शन 16,750 तक हो सकता है, जो पिछले साल सितंबर के निचले स्तर के साथ मेल खाता है। आगे आज की गिरावट के साथ इंडेक्स ने चैनल की निचली सीमा को भी तोड़ दिया है, जो और अधिक गिरावट को ट्रिगर कर सकता है। हालांकि हाई लेवल पर रिबाउंड यदि कोई हो 17,200 से 17,300 एरिया तक संभव हो सकता है। इसके बाद 17,450 तक के रेजिस्टेंस एरिया हो सकती है। बुलिश डाइवर्जेंस अभी भी मौजूद है, जिसमें निफ्टी नीचे का निचला स्तर बना रहा है और मोमेंटम इंडिकेटर आरएसआई ज्यादा लो बना रहा है। अगर यह सच होता है तो आने वाले सत्र में फिर से उछाल की संभावना बन सकती है। साथ ही 31 स्तरों वाला आरएसआई अब ओवरसोल्ड दिख रहा है। मेटल और हेल्थ केयर को छोड़कर सभी सेक्टोरल इंडेक्स रेड निशान में बंद हुए। पिवट चार्ट के अनुसार निफ्टी को 16,937 पर सपोर्ट है। इसके बाद 16,872 और 16,768 पर सपोर्ट है। यदि इंडेक्स ऊपर जाता है तो देखने के लिए प्रमुख रेजिस्टेंस लेवल 17,145 हैं। इसके बाद 17,209 और 17,313 हैं। 17,200 से 17,250 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। इसके बाद 200 एसएमआई की मजबूत सपोर्ट एक लंबे समय में लगभग 17,400 से 17,450 रखी गई है। कीमतों में उतार चढ़ाव को देखते हुए बाजार कमजोर दिख रहा है, लेकिन साथ ही थोड़ा ओवरसोल्ड भी है। साप्ताहिक आधार पर अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट 17,200 स्ट्राइक पर देखा गया, जिसमें 2.9 करोड़ कॉन्ट्रैक्ट थे, जो आने वाले सत्रों में निफ्टी के लिए हाई लेवल पर एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस होने की उम्मीद है। साप्ताहिक आधार पर हमने एक तीन करोड़ कॉन्ट्रैक्ट के साथ 16,800 स्ट्राइक पर अधिकतम पुट ओपन इंटरेस्ट देखा है, जो आने वाले सत्रों में निफ्टी 50 के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट एरिया के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। उपरोक्त ऑप्शन डेटा ने संकेत दिया कि निफ्टी 50 निकट अवधि में 16,800 से 17,200 क्षेत्र की सीमा में व्यापार कर सकता है। बैंक निफ्टी ने 350 अंकों से अधिक पॉइंट्स के साथ ओपन हुआ, लेकिन 40,000 अंक की महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस को पार करने में विफल रहा और सत्र के बाद के हिस्से में धीरे धीरे 38,934 के स्तर तक गिर गया। इसने डेली चार्ट पर एक बेयरिश कैंडल बनाई और 360 अंकों की गिरावट के साथ उनतालीस हजार इक्यावन पर बंद हुआ। इंडेक्स ने पिछले चार सत्रों के निचले लेवल के गठन को जारी रखा।
महत्वपूर्ण पिवट लेवल जो एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा अड़तीस हजार नौ सौ छब्बीस पर है। इसके बाद अड़तीस हजार छह सौ पचानवे और अड़तीस हजार तीन सौ इक्कीस है। ऊपर की ओर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल उनतालीस हजार छह सौ चौहत्तर हैं। इसके बाद उनतालीस हजार नौ सौ पाँच और चालीस हजार दो सौ अस्सी हैं। वीकली ऑप्शन डेटा के हिसाब से अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट चालीस हजार स्ट्राइक के बाद उनतालीस हजार पाँच सौ स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले सत्रों में निफ्टी के लिए उनतालीस हजार पाँच सौ स्ट्राइक पर कॉल राइटिंग के साथ महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस एरिया होने की उम्मीद है। पुट साइड पर अधिकतम ओपन इंटरेस्ट अड़तीस हजार स्ट्राइक पर था, उसके बाद अड़तीस हजार पाँच सौ स्ट्राइक जो शॉर्ट टर्म में सपोर्ट एरिया के रूप में कार्य करने की उम्मीद है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंतिम आंकड़ों से पता चलता है कि विदेशी संस्थागत निवेशकों एफआईआई ने एक हजार दो सौ इकहत्तर करोड़ रुपए के शेयर बेचे, जबकि घरेलू संस्थागत निवेशकों डीआईआई ने पंद्रह मार्च को एक हजार आठ सौ चौबीस करोड़ रुपए के शेयर खरीदे। यस्टरडे इंडिया विक्स, जो अगले तीस दिनों में अपेक्षित बाजार की अस्थिरता को मापता है, मामूली रूप से शून्य दशमलव चार सात प्रतिशत बढ़कर सोलह दशमलव दो दो से सोलह दशमलव तीन शून्य के स्तर पर पहुंच गया। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने पंद्रह मार्च के लिए अपनी एफ एंड ओ प्रतिबंध सूची में जीएनएफसी एंड इंडिया बुल को बरकरार रखा है। एफ एंड ओ खंड के तहत प्रतिबंधित प्रतिभूतियों में वे कंपनियां शामिल हैं जहां डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट बाजार की व्यापक स्थिति सीमा के पचानवे प्रतिशत को पार कर चुके हैं। इंट्राडे स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.